पूजन में भी नौटंकी नजर आती है। congress के लिए क्या कन्या पूजन नौटंकी? ये सवाल मैं क्यों पूछ रहा हूं, मैं आपको पूरी कहानी सुनाता हूं। देखिए, चुनावों से पहले चौंका देने वाली सियासी बयानबाजी, मतलब कोई दो दिन पहले क्या हुआ, मध्य, ये तस्वीरें आपको याद होंगी। मध्य प्रदेश के मुख्यमंत्री शिवराज सिंह चौहान ने नवमी के दिन अपने घर पर कन्या पूजन किया। मतलब हर कोई करता भी घर में कन्या पूजन, कंजकें बिठाई जाती हैं। अच्छा, वो हर साल जो है मुख्यमंत्री शिवराज सिंह चौहान कन्या पूजन करते हैं, मतलब कोई नई बात नहीं थी। इस बार उनके घर पर हुए कन्या पूजन में बीजेपी के कई विधायक भी शामिल हुए। शिवराज सिंह चौहान समेत तमाम लोगों ने कन्याओं का आशीर्वाद लिया। ये तस्वीरें हर जगह चर्चा में रही, मीडिया में इनको दिखाया गया, लेकिन पता नहीं congress को इसमें नौटंकी कहां से नजर आ गई। जी हां, digvijaya singh ने कह दिया शिवराज सिंह चौहान नौटंकीबाज हैं। अब congress की तरफ से संभवतः कहा जाएगा कि इस प्रकरण में नहीं कहा गया था, लेकिन बीजेपी कह रही है कि ये कन्या पूजन को नौटंकीबाज कहा गया है, मुख्यमंत्री को नौटंकीबाज कहा गया। एक बार सुन लीजिए आप।
देखो, मुख्यमंत्री की तो बात मत करो, इससे बड़ा मैं समझता हूं कि झूठा और नाटक नौटंकी वाला करने वाला मुख्यमंत्री मैंने नहीं देखा, व्यक्ति मैंने नहीं देखा। अब तो नरेंद्र मोदी जी भी इससे खतरा महसूस कर रहे हैं कि इतना बड़ा नौटंकी, हमसे बड़ा नौटंकबाज कैसे हो गया ये।
अच्छा, बीजेपी का आरोप है कि जो नौटंकीबाज है, नौटंकी दरअसल कन्या पूजन से जुड़े सवाल और कन्या पूजन को कहा है। digvijaya singh कन्या पूजन को नौटंकी बता रहे हैं, तो शिवराज सिंह चौहान ने पलटवार करते हुए पूछ लिया कि वो तो हर साल कन्याओं की पूजा करते हैं। आज ऑफिस ऑफ शिवराज उनकी तरफ से बाकायदा ट्वीट किया गया, उनके वो पैर धोते हैं, फिर उस पानी को सर पर लगाते हैं। मुख्यमंत्री शिवराज सिंह चौहान ने लिखा कि हर मां बेटी में देवी के दर्शन करते हैं। तो congress बताए कि क्या वो कन्या विरोधी है? शिवराज सिंह चौहान ने पूछा कि क्या सोनिया गांधी की नजर में बेटियों की पूजा नौटंकी है?
ये क्या आइटम है, ये क्या आइटम है? तो पहचान बनाएंगे जहां लोगों को विश्वास हुए। मध्य प्रदेश की तुलना मिजोरम से ना, त्रिपुरा से ना हुए, मध्य प्रदेश की पहचान बड़े बड़े प्रदेशों से है।
एक और चीज बता दें, ये जो वीडियो है ये कमलनाथ का पुराना बयान बीजेपी की तरफ से जारी किया गया। पहले digvijaya singh ने कन्या पूजन को लेकर जो कुछ कहा, फिर शिवराज सिंह चौहान ने कहा कि congress के लिए क्या कन्या पूजन नौटंकी है, फिर बीजेपी की तरफ से कहा गया यह उस पार्टी की तरफ से कहा जाता है जिसमें पुराने बयान फिर जारी किए गए। वैसे digvijaya singh के बयान पर शिवराज सिंह चौहान ने नेटवर्क अठारह से खास बातचीत में कमलनाथ के इस पुराने बयान का भी जिक्र किया जो अभी हमने आपको सुनाया, और कहा कि सनातन का अपमान दरअसल congress की पुरानी आदत है। सुनिए आप।
ये मतलब अंतरात्मा पे जैसे चोट की हो किसी ने। देखिए, हर चीज में राजनीति करना चाहिए क्या? कन्या विवाह भारत के हर घर, कन्या पूजन भारत के हर घर की परंपरा है। यत्र नार्यस्तु पूज्यन्ते रमन्ते तत्र देवता, हमारे ऋषियों ने गाया कि जब बहन और बेटी का सम्मान नहीं होगा वहां भगवान भी नहीं रहेंगे, देवता भी नहीं रहेंगे, तो उनकी इज्जत करो। ये ये सनातन संस्कृति है हमारी, और उसी के अनुरूप मैं तो रोज बेटियों का पूजन मंच पे ही करता हूं, बिना बेटियों के पूजन के कोई का, काम ही शुरू नहीं करता।